आहुल की रैली में भीड बेकाबू, दोनों निताओं के पहुचते ही वहाँ पर भीड बेकाबू हो गई, फूलपूर में बिना बोले राहुल गांधी निकल गए वहीं आपको बता दे कि लोगों ने बेरिकेडिंग तोड़ दी, यूपी में प्रयाग राच के फूलपूर में कॉंगरस नेता राहुल गांधी और समाजवादी पार्टी के नेता अखले श्यादर की चुनावी सभा में जम करके हंगामा हुआ, सभा में जुटी भीड दोन नेताओं को बिना भाषन दिये ही वहां से लौट जाना पड़ा, तस्वीरे आप देख सकते हैं, देखें यहां पर बिना कुछ बोले ही, बिना संबोधित किये ही राहुल गांधी और अखिलेश यादव को बहां से जाना पड़ा, ये देखें चार तस्वीरे टीव स्क्र बितल होते वे दिख रहे हैं, अफरात अफरी का माहौल भी दिख रहा है, और कारिकरता जो है वो बेकाबू होते वे देखे गए, मंच पर चड़ने की होड लग गई कारिकरताओं में, समर्थकों में, और मंच के करीब जाने के लिए लोगों ने वहां पर बेरिकेडिंग को तोड़ दी, जिससे सुरक्षा के लिया से पोलिस ने सभी को रोकने की कोशिश की, लेकिन भीर अनियंत्रित हो गई, तो ऐसे में वहां से राहुल गांधी और अखिलेश यादव बिना कुछ बोले ही, वहां से उन दोनों लोगों को जाना पड़ गया, तो हंगामा की व कारिकरता बेकाबू हो गए, समर्थकों में आगे जाने की होड लग गई, आगे जाकर के अखिलेश यादव और राहुल दान्दी को देखने के लिए होड मच गई, और इसी दोरान वहां पर भगदर जैसे हालात हो गए, तस्वीरों में आप देख सकते हैं, यहां पर भी अखिलेश और राहुल गांधी को बिना भाषन दिये ही वहां से निकल जाना पड़ा, तस्वीरों में आप देख सकते हैं, कितने जादा संख्या में यहां पर भीड इखटा हुई है, और यहां पर भीड बेकाबू हो गई, सुरक्षा बल भी महां पर काबू में नहीं कर पाए भीड को, तो फूलपूर में बिना भोले ही राहुल और अखिलेश निकल गए, प्रियाग राच के फूलपूर में यहां पर बता दें आपको कॉंग्रस नेता, राहुल गांधी और समाजवाधी पार्टी की नेता, अखिलेश या दाइपी चुनावी सबाती जहां पर जुम का हंगामा हुआ